वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर which is the part of study for civil services. दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं सामान्य हिंदी का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है संधि। आज हम पढ़ेंगे संधि और संधि के भेद पढ़ेंगे, संधि कितने प्रकार की होती है और उदाहरण सहित समझेंगे। ये टॉपिक आपका बीडीओ के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, वीडियो री एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर आप आर ओ आर ओ की तैयारी कर रहे हैं तो भी आप ये वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पर भी आपका संधि से एक या दो प्रश्न पूछे ही जाते हैं। इसके अलावा बीईओ, जूनियर असिस्टेंट, जिसमें भी आपकी हिंदी पूछी जानी है, सब में आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि संधि एक ऐसा टॉपिक है जो कि सारे एग्जाम में लगभग पूछा ही जाता है, ठीक है ना। तो सबके अगर आप आर ओ आर ओ की तैयारी कर रहे हैं, बीईओ की तैयारी कर रहे हैं, बीडीओ की तैयारी कर रहे हैं, तो आप देख सकते हैं वीडियो आराम से। चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर बात करें संधि की परिभाषा की, तो संधि का तात्पर्य होता है मेल से। जब दो वर्णों का मेल होता है और मेल होने से विकार उत्पन्न हो तो उसको कहते हैं संधि। तो आपको याद रखना है, जब दो वर्ण मिलेंगे, ठीक है, तो उसको क्या कहेंगे, उसके बाद जो शब्द बनेगा उसको संधि कहा जाता है। दूसरे अर्थ में संधि का एक सामान्य अर्थ मेल है। इसमें दो अक्षर मिलने से तीसरे शब्द की रचना हो जाती है और इसी को संधि कहा जाता है। उदाहरण के तौर पर देखिए, जैसे कि हिम है, हिम एक अलग शब्द है, हिम में जोड़ दिया आलय, आलय जोड़ दिया तो बन गया हिमालय। क्या बन गया? हिमालय बन गया। तो ऐसे ही जब दो वर्णों या फिर दो शब्दों के मेल से एक तीसरा शब्द बनता है तो वहाँ पर क्या होती है? संधि होती है। क्लियर है? अब यहाँ पर एक और एग्जाम्पल दिया गया अत्यधिक का। तो संधि का मेल करना और संधि एक होती है क्या है, दो शब्दों के मेल से बन जाती है संधि, और फिर जब इन्हीं शब्दों को अलग किया जाता है तो उसको कहा जाता है संधि विच्छेद। जैसे कि अत्यधिक, अत्यधिक का संधि विच्छेद करेंगे तो क्या मिलेगा, अति प्लस अधिक, अति प्लस अधिक मिल जाएगा तो बन जाएगा अत्यधिक। ये संधि विच्छेद कहलाता है। हालाँकि एग्जाम में ये नहीं पूछा जाएगा आपसे कि संधि किसे कहते हैं, संधि विच्छेद किसे कहते हैं। आपसे प्रश्न तो पूछे जाने हैं एग्जाम्पल से, लेकिन किसी भी टॉपिक की शुरुआत करते हैं तो बेसिक से लेकर चलते हैं ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो। जिन्होंने पहले नहीं पढ़ा है अगर ये टॉपिक, ठीक है, या फिर बहुत ही बचपन में पढ़ा है तो उनको क्लियर तो है एटलीस्ट कि ये चीज़ होती क्या है, ठीक है। अब यहाँ पर हम भेद स्टार्ट कर रहे हैं और यहीं से एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, इनके एग्जाम्पल पूछे जाते हैं। आपको एक शब्द दे देंगे, पूछेंगे इसमें कौन सी संधि है, या फिर आपको शब्द दे देंगे, पूछेंगे इसका संधि विच्छेद क्या होगा, ठीक है ना। तो ऐसी चीज़ें आपसे पूछी जाएँगी। अब संधि क्या है, तीन प्रकार की होती है, तीन भेद होते हैं संधि के। एक होती है स्वर संधि, एक होती है व्यंजन संधि और एक होती है विसर्ग संधि। स्वर संधि भी अपने आप में पांच प्रकार की होती है, ठीक है ना। तो इसके आज हम प्रकार पढ़ेंगे। आज हम स्वर संधि को कवर करेंगे, इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम व्यंजन संधि और विसर्ग संधि पढ़ेंगे। तो दो पार्ट में आपकी संधि पूरी हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है ना।
अब सबसे पहले बात करें स्वर संधि की, तो आपने देखा होगा हिंदी वर्णमाला में क्या होते हैं, दो प्रकार के वर्ण होते हैं। एक तो आपके स्वर होते हैं और एक आपके व्यंजन होते हैं। तो जो स्वर होते हैं वो आपके क्या होते हैं, ग्यारह होते हैं। जैसे कि छोटा आ, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी ई, ऐसे ही छोटा ऊ, बड़ा ऊ, तो ये आपके ऐसे करके ग्यारह स्वर होते हैं। यहाँ पर ये दिए भी गए हैं, देखो छोटा आ, बड़ा, छोटी, बड़ी, ऊ, ऊ, री, ये सब होते हैं आपके स्वर। तो जब स्वरों के मेल से, दो स्वरों के मेल से विकार उत्पन्न हो या फिर शब्द का रूप परिवर्तित हो जाए, उसको कहते हैं स्वर संधि। ठीक है, तो अब स्वर संधि कहाँ पर होगी आपको ये क्लियर हो जाएगा, जहाँ पर दो स्वर आपस में मिले। एग्जाम्पल के तौर पर देखिए, विद्या प्लस अर्थी बन गया विद्यार्थी। अब यहाँ पर आप कहेंगे मैम स्वर तो दिख नहीं रहा है, विद्या दिख रहा है, द्या दिख रहा है, यहाँ पर तो द्या का मेल आ से हो रहा है तो आ बस स्वर दिख रहा है, ये नहीं दिख रहा। लेकिन द्या बना किससे है, द्या में आधा धा और या, या जो है यहाँ पर ये जो है ये बड़ा आ है इसके साथ, ठीक है ना। वैसे ये शब्द तो लिखा जाता है लेकिन इसको ऐसे भी लिखा जाता है, ऐसे भी लिख सकते हैं। तो आधा दा और या, ठीक है ना, विद्या द्या ऐसे लिखेंगे, आधा दा है और या है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है आधा दा और या, ठीक है ना। अब इसको भी और आप ज़्यादा थोड़ा सा विच्छेद करेंगे तो आधा दा प्लस आधा या प्लस बड़ा आ, तो आधा या और बड़ा या मिलकर बन जाते हैं बड़ा या, ठीक है ना। तो ये वर्णों का मेल है, ये ऐसे ही बनते हैं। जितने भी वर्ण हैं, जैसे कि छोटा का है या फिर बड़ा का है, छोटा रा है या फिर बड़ा रा है, तो इन सब में अपने आप में स्वर तो मौजूद होता ही है, हर एक वर्ण में स्वर होता ही है। जैसे कि छोटा का बना है तो ये कैसे बना है, छोटा का बना है आधा का प्लस छोटे आ से मिलकर। बड़ा का कैसे बना है, छोटा का या आधा का प्लस बड़े आ से मिलकर। छोटी की कैसे बनी है, आधा का प्लस छोटी ई से मिलकर, ऐसे ही बड़ी की बन जाती है, ठीक है। तो स्वरों के मेल से ही ये वर्ण बनते हैं। ऐसे ही आपको विद्या में अपने आप बड़ा आ दिख जाएगा और ये बन जाएगा विद्यार्थी। इसके बाद है सूर्य प्लस उदय, सूर्योदय बन गया, तो यहाँ पर भी क्या है, उ आ जाएगा, उ और उ आ जाएगा, ठीक है ना। ऐसे ही मुनि प्लस इंद्र, तो यहाँ पर क्या आ रही है, ना के प्लस, ना के साथ छोटी ई आ रही है और यहाँ पर छोटी ई आ ही रही है, दिख ही रही है आपको, तो मुनींद्र बन गया। कवि प्लस ईश्वर, कवीश्वर बन गया। यहाँ पर छोटी ई बा के साथ क्या आई है, छोटी ई प्लस यहाँ पर बड़ी, तो छोटी ई बड़ी ई बनकर क्या बन गई, बड़ी ई बन गई। तो ये आप भेद में जानेंगे, अभी हम जब जैसे स्वर संधि के भेद पढ़ेंगे, दीर्घ संधि, ठीक है, गुण संधि, ऐसे ही जो भेद है उसमें आप जानेंगे कि किसके मेल से क्या बनता है, कौन सा स्वर मिलकर किसके साथ क्या बना देता है। जैसे यहाँ पर आपको छोटी ई और बड़ी ई मिलकर बड़ी ई दिख रही है ना, कबीश्वर, कवि ई, छोटी भी थी यहाँ और बड़ी भी हो गई कबीश्वर में, तो यहाँ पर बड़ी बी में क्या हो गया, बा प्लस बड़ी ई बन गई, तो छोटी ई और बड़ी ई मिलकर बड़ी ई बनती है, छोटा और बड़ा आ मिलकर बड़ा आ बन जाता है। महा प्लस ईस महेश बन गया, तो यहाँ पर क्या बन गया आपका बड़ा आ प्लस ई मिलकर क्या बन गए, ए बन गया। तो इनका परिवर्तन जो है वर्णों का, ये हम आगे इसमें देखेंगे भेद में। तो यहाँ पर पांच भेद आपको बताए गए हैं, पांच भेद होते हैं स्वर संधि के, एक दीर्घ संधि, गुण स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि, यण स्वर संधि, अयादि स्वर संधि। और यहाँ से एग्जाम में कई बार प्रश्न पूछे जाते हैं, प्रश्न यहीं से पूछे जाते हैं इन्हीं भेदों से, ठीक है। तो सबसे पहला जो है दीर्घ स्वर संधि, सबसे आसान संधि होती है पूरी संधियों में दीर्घ स्वर संधि, क्योंकि आपको इसमें सिर्फ एक चीज़ याद रखनी है, कुछ भी मिले, अब स्वर संधि है तो स्वर ही मिलेंगे, तो कैसे भी स्वर मिले लेकिन बनेगा बड़ा स्वर। जैसे कि छोटा आ और बड़ा आ मिल रहे हैं, बनेगा बड़ा आ। एक बड़ा आ और एक छोटे आ के साथ मिलेगा तो भी बड़ा बनेगा, छोटा आ बड़ा मिलेगा तो भी बड़ा आ बनेगा, और बड़ा आ और बड़ा आ मिलेगा तो भी बड़ा आ बनेगा। जैसे कि एग्जाम्पल में समझिए, छोटा और छोटा, अत्र प्लस अभाव क्या बन गया अत्राभाव, कौण प्लस अर्क क्या बन गया कोणार्क, विद्या प्लस अर्थी क्या बन गया विद्यार्थी, लज्जा प्लस अभाव क्या बन गया लज्जा भाव, ठीक है। तो यहाँ पर एक बड़ा आ मिल रहा है, एक छोटा आ मिल रहा है, बना बड़ा है। शिव प्लस आलय, यहाँ छोटा और बड़ा मिल गया तो शिवालय, भोजन प्लस आलय भोजनालय। अगला दिया गया बड़ा और बड़ा, तो ये कैसे बन गया विद्या प्लस आलय विद्यालय, यहाँ प्लस आ जाएगा बीच में, महा प्लस आशय महाशय, ठीक है। तो यहाँ पर बड़ा आ और बड़ा आ मिलकर बना रहे हैं बड़ा आ, तो यहाँ पर बनेगा बड़ा आ। ऐसे ही नियम ई में लागू होगा, छोटी ई छोटी मिलेगी तो बड़ी ई बन जाएगी, एक छोटी ई और एक बड़ी ई मिलेगी तो भी बड़ी ई बननी है, और दोनों ही बड़ी ई मिलेंगी तो भी बड़ी ई बननी है। एग्जाम्पल में समझिए, गिरी प्लस इंद्र गिरीन्द्र, गिरी प्लस ईस गिरीश, मही प्लस इंद्र महीन्द्र, और पृथ्वी प्लस ईस पृथ्वीस। अब पृथ्वी में बा है आपका प्लस बड़ी ई है तो बन गया, ये क्या बन गया बड़ी बी बन गया। तो बड़ी बी यानी कि बड़ी ई मिली है प्लस बड़ी ई मिली है ईस में, तो क्या बन गया पृथ्वीस, तो यहाँ पर भी बड़ी ई बन गई, ठीक है ना, क्लियर है। अब यही नियम ऊ के साथ भी लागू है, बनेगा आपका बड़ा ऊ, चाहे छोटा ऊ मिले चाहे बड़ा ऊ मिले। भानु प्लस उदय भानुदय, देखो बड़ा ऊ आ रहा, तो ठीक है, छोटे ऊ की मात्रा ये होती है, बड़े ऊ की मात्रा ये होती है, ये मात्राओं से चलते हैं। जैसे कि एक ही मात्रा अगर सिंगल ए है तो एक ही मात्रा ये हो जाती है। जैसे कि ए आपको किसी में जोड़ना है तो रा, जैसे रे है तो रा में क्या जुड़ा हुआ है, रा प्लस ए जुड़ा है तो बन गया रे। और अगर आपका रे लिखा है तो रे में क्या जुड़ा है, रा प्लस ए जुड़ा है तो ये बन गया रे, ठीक है ना। तो ये मात्राओं का खेल है। अब यहाँ पर ऊ और ऊ मिलकर बन के हैं बड़ा ऊ, छोटा ऊ मिलकर बना है बड़ा ऊ, जैसे स्वयंभू प्लस उदय स्वयंभूदय, ठीक है ना। अब यहाँ पर छोटा, यहाँ पर पहले बड़ा ऊ है फिर छोटा ऊ है तो बन गया बड़ा ऊ। इसके बाद री और री मिलकर री बनेगी, पितृ प्लस ऋण पितृण, ठीक है ना। ये एग्जाम्पल याद रखें, एग्जाम में ये पूछा जा सकता है।
क्लियर है? यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि अभी हमने पढ़ी, बड़ा स्वर आपका बन जाता है इसमें, ये चीज़ याद रखनी है। एग्जाम्पल भी समझ लिए, एग्जाम्पल अच्छे से ध्यान से पढ़ लें क्योंकि यहीं से प्रश्न पूछा जाता है। इसके बाद हमारी गुण स्वर संधि, इसको जानते हैं। गुण स्वर संधि में क्या होता है, यदि आ या फिर बड़ा आ, इसके बाद छोटी ई या फिर बड़ी ई आए, छोटा ऊ या फिर बड़ा ऊ आए या फिर री आए, तो दोनों मिलकर क्रमशः ए, ओ और अर बनाएंगे। अब यहाँ पर समझिए, जैसे छोटी ई के साथ, जैसे छोटा आ के साथ, छोटा आ के साथ मिलाया छोटी ई को या बड़ी ई को तो बन जाएगा ए। छोटे आ के साथ अगर ई मिल रही है तो क्या बनेगी, चाहे छोटी ई मिले बड़ी ई मिले, छोटा बड़ा आ के साथ बड़ी ई मिले छोटी ई मिले, बनेगा क्या आपका ए बनेगा। अगर आपके छोटा आ के साथ या फिर बड़ा आ के साथ ऊ मिलाते हैं या फिर बड़ा ऊ मिलाते हैं तो क्या बन जाएगा, ओ बन जाएगा। ऐसे ही अगर आपका छोटा आ के साथ या फिर बड़ा आ के साथ री मिलाते हैं, क्या मिलाएंगे, री मिलाएंगे, तो क्या बन जाएगा, अर बन जाएगा। तो जिस भी एग्जाम्पल में आपको बड़ी ई या फिर छोटा आ ऐसे मिलते हुए दिखें, जिस भी एग्जाम्पल में आपको ए, ओ और अर बनते दिखें, समझ जाना वहाँ पर गुण संधि है। क्या है, गुण संधि है। तो गुण संधि में क्या बनता है, ए, ओ और अर बनते हैं। एग्जाम्पल में समझिए, जैसे कि देव प्लस इंद्र देवेंद्र, अब यहाँ पर क्या बन गया, ए बन गया। कैसे बन गया, जैसे कि यहाँ पर वा के साथ छोटा आ है, आपको पहले ही बताया था, और ई बना। अब ये क्या बन गए, दोनों मिलकर आपके ए बन गए, देवेंद्र। यहाँ पर देवेंद्र होगा, देवेंद्र लिखा हुआ है तो इसको सही कर लें, देवेंद्र होगा, देवेंद्र, ठीक है ना। अगला एग्जाम्पल देखिए, देव प्लस ईस देवेश बन गया, ठीक है, ए बन गया। महा प्लस इंद्र महेंद्र बन गया। चंद्र प्लस उदय चंद्रोदय बन गया। अब यहाँ पर देखो ओ बन गया, ठीक है, आ और ऊ मिलकर क्या बन गए, ओ बन गए, ओ बन गए। चंद्रोदय में दा के साथ ओ की मात्रा जुड़ी हुई है ना, ऐसे ही यहाँ पर भी ओ बन जाएंगे। समुद्र प्लस उर्मी मिलकर समुद्रोर्मी बन गया, ठीक है, यहाँ पर द्रा, द्रा के साथ ओ की मात्रा जुड़ी हुई है, ठीक है। बहुत सिंपल है, कंफ्यूज नहीं होना है। दीर्घ संधि में आपको बड़ी मात्रा मिल रही है, बड़ा आ छोटा, बड़ा आ बड़ी ई और बड़ा ऊ मिलेगा और री मिलेगा। क्लियर है। गुण संधि में आपको रिजल्ट में क्या मिलेगा, ए, ओ और अर मिलेंगे। तो जहाँ पर भी आप तो एग्जाम्पल याद कर लें, एग्जाम्पल आपसे पूछे जाते हैं तो आप समझ जाएंगे कौन सी संधि है। अब जैसे कि यहाँ पर बड़ा आ और ऊ मिल रहा है तो वो बनेगा महोत्सव। गंगा प्लस उर्मी गंगोर्मी। अब यहाँ पर अर देखिए, अर का एग्जाम्पल देखिए, छोटा आ या फिर बड़ा आ के साथ अगर री जोड़ेंगे तो अर बनेगा, जैसे कि देव प्लस ऋषि देवर्षि, महा प्लस ऋषि महर्षि, ठीक है ना। यहाँ पर क्या है, महर्षि में अर जुड़ा हुआ है साथ में। क्लियर है। तो यहाँ पर हमने गुण स्वर संधि के बारे में जाना। इसके बाद अगली संधि है वृद्धि स्वर संधि। वृद्धि स्वर संधि को जानते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, इस संधि में वृद्धि हो जाएगी, नाम ही है वृद्धि, तो वृद्धि कैसे होगी, छोटा आ या फिर बड़ा आ के बाद छोटा ए या फिर ए आए, तो दोनों के स्थान में ए और ओ या फिर औ आए तो दोनों के स्थान में औ हो जाता है। एग्जाम्पल से समझिए, छोटा आ और ए मिलकर बनेंगे बड़े, छोटा आ और ए मिलकर बनाएगा बड़ा ए। अब यहाँ पर क्या बन रहा है? ए बन रहा है और औ बन रहा है। आपने जो दीर्घ, अब इसमें आप कहेंगे इसमें भी दीर्घ संधि जैसा हो रहा है तो नहीं, दीर्घ संधि अलग है, वृद्धि स्वर संधि अलग है। दीर्घ संधि में आपने सिर्फ पढ़ा था क्या? बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ और री, ठीक है, इतने स्वरों की वृद्धि पड़ी थी। अब आप वृद्धि स्वर संधि में क्या पढ़ रहे हैं? वृद्धि स्वर संधि में ए और औ की मात्रा देखेंगे तो ए और औ की मात्रा जहाँ दिखे वहाँ पर आपको पता चलेगा कि वृद्धि स्वर संधि है। दोनों में ये डिफरेंस है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ए बन रहा है, छोटा आ और ओ मिलाकर औ बन जाएंगे। जैसे कि एग्जाम्पल में समझिए, एक प्लस एक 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 बन जाएगा, नभ प्लस ऐश्वर्य नवैश्वर्य बन जाएगा, महा प्लस ऐश्वर्य महेश्वर्य बन जाएगा, परम प्लस ओजस्वी परमोजस्वी बन जाएगा। यहाँ पर एक है, ए और ए के साथ डबल के की मात्रा है, क्योंकि ए तो अपने आप में एक मात्रा देता है, ठीक है ना, अपने आप में एक मात्रा देता है। अगर ए को आप मात्रा में लिखेंगे, ए को अगर आप मात्रा में लिखेंगे तो ये मात्रा हो जाएगी, और अगर आप इसको मात्रा में लिखेंगे तो क्या मात्रा बनेगी, ये आई की मात्रा बनेगी। तो यहाँ पर एक एक होगा, दो मात्राएं हैं, ठीक है ना। जैसे कि यहाँ नवेश्वर में आया है, एक ए जोड़ेगा तो दो मात्राएं आ जाएंगी यहाँ पर, ठीक है ना। जैसे परम प्लस ओजस्वी परमोजस्वी, औ की मात्रा आएगी। ये एग्जाम्पल बहुत पूछा जाता है औषधि वाला परमौषध वाला, तो इसको जरूर याद रखें। परम प्लस औषध परमौषध, महा प्लस ओजस्वी महोजस्वी, ठीक है। तो औ की मात्रा और आई की मात्रा यहाँ पर आने वाली है, दो मात्रा यहाँ पर वृद्धि संधि होगी। अगला एग्जाम्पल है यण स्वर संधि का। फोर्थ नंबर की हमारी जो स्वर संधि है वो है यण स्वर संधि। तो स्वर संधि में पांच स्वर संधियां होती हैं, पांच भेद होते हैं। अभी तक हमने तीन देखे, बाकी के दो भेद बाकी हैं जिसको हम अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए आप सभी चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। Thank you for watching this video. स्वस्थ रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें, पढ़ाई करते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.